3rd Indigenious Aircraft Carrier जी हाँ, आप सई सुन रहे हैं Initially Navy का plan था कि INS Vikrant के बाद Indian Navy एक जादा बड़े aircraft carrier के लिए order place करेगी जिसका displacement weight around 65,000 tons होगा जानकारी के लिए बता दो कि INS Vikrant का displacement weight around 44,800 tons है बट लेटर होना में बचला कि Navy actually Vikrant का ही एक repeat order place करने वाली है क्योंकि काफी satisfied थे ये विकrant के performance से बट अब हमारे Navy Chief जी ने एक clear कर दिया है कि Navy को definitely एक 3rd Indigenious Aircraft Carrier के requirement है जो कि जादा बड़ा होगा और competitively जादा advance होगा और ये बात sense भी उनाती है क्योंकि अगर आप realize करेंगे तो INS Vikram आयते के retirement के बाद आपके पास सिर्फ दो carrier बचेंगे और इन में से भी अगर कोई refit के लिए चला जाता है तो उस case में सिर्फ एक carrier आपके पास बचता है अब ऐसे में आप Indian Ocean में चाइना को counter करने की बात सोच भी नहीं सकते बिना allies के अब वीडियो एंड करने से पहले में आप से सवाल इंडियन नेवी चीफ का नाम क्या है